कैसे हो दोस्तों, यदि आप लोगों को भी ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो आज का ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए पर्सनली लेके आया हूँ। इस वीडियो के अंदर आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि आप अपने पेन ड्राइव या कोई भी मेमोरी या चिप का आप डाटा रिकवर कर सकते हो यदि ये प्रॉब्लम आता है तो। सो वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है आप सभी के लिए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा पेन ड्राइव नहीं शो कर रहा है और मैं आपको ओपन करके भी दिखाता हूँ तो हमें वही सेम प्रॉब्लम दिख रहा है जैसा कि आपको डिस्प्ले पे आपको दिख रहा है। जैसा कि देख सकते हैं फॉर्मेट डिस्क का हम लोग को ऑप्शंस आ जा रहा है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि हम अपने पेन ड्राइव को फॉर्मेट करेंगे तब जाके हम लोग का ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो इससे हम लोग का पूरा डाटा तो खत्म हो जाएगा, तो डाटा को रिकवर नहीं कर सकते हैं यदि फॉर्मेट कर देते हैं तो। फॉर्मेट करने के बाद भी डाटा को रिकवर कर सकते हैं, बट हमारे पास जब डाटा है तो फॉर्मेट क्यों करेंगे, अपने डाटा को पहले रिकवर कर लेंगे फिर हम लोग फॉर्मेट करेंगे। हालांकि वीडियो हम लोग की थोड़ी लंबी होगी लेकिन कोशिश करूंगा मैं कि आपको जितना हो सके जल्द दिखा सकूं। सो फाइनली स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे और एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे और सर्च करेंगे यहाँ पे, जैसा कि आपको डिस्प्ले पे दिख रहा है। जैसा कि हमें सर्च करना है फाइंड एंड माउंट, जो कि आप जैसे ही इसे सर्च करते हो तो आपके पास कुछ ऐसा ऑप्शंस आ जाता है। तो अभी अपन लोग को क्या करना है, जैसे ही ऐसा ऑप्शंस आपको आएगा तो हमें सबसे ऊपर के साइड में एक लिंक दिखेगा जो कि उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही हमारे पास कुछ ऐसा ऑप्शंस आएगा। तो इसे हम लोग रिफ्रेश कर देंगे और एक बार रिफ्रेश करके कंटिन्यू साइट पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, इतना करते ही हमारा साइट ओपन हो जाएगा और हमें यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शंस भी मिल जाएगा और आपको यहाँ पे टोटल डिटेल मिल जाता है इस सॉफ्टवेयर का। तो हम लोग इसे डाउनलोड करेंगे, उससे पहले आप ये डिटेल देख सकते हो। टोटल आपको ये डिटेल देखने को मिल जाता है कि इस विंडो सेवन में मैं इसको डाउनलोड कर रहा हूँ। आप विंडो टेन में भी इसे इस्तेमाल कर सकते हो या विंडो एट में भी आप कोई भी आपका वर्जन हो उसमें इस्तेमाल कर सकते हो। डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे, ठीक है, जो लिंक दिख रहा है। और यहाँ पे अपना जो डाउनलोडिंग हो रहा है उसे शो कर लेंगे शो ऑल पे। और यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हो कि हम लोग का सॉफ्टवेयर डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है और ये बहुत ही कम एमबी का है और बहुत फास्ट हो जाता है। और हम लोग का यहीं से इसको रन कर लेंगे, यानी कि इंस्टॉल कर लेंगे। ठीक है, तो रन पे जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे पास कुछ ऐसा ऑप्शंस देखने को आएगा। तो नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, फिर से हम लोग नेक्स्ट कर देंगे और फिर से यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। जब तक यहाँ पे नेक्स्ट मांग रहा है हम लोग नेक्स्ट करते जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट फिर कर देते हैं और यहाँ पे फाइनली इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं। ठीक है, और ये हम लोग का इंस्टॉल हो चुका है और जैसा कि आप ये ऑप्शन देख सकते हैं तो इस पर क्लिक रहेगा तो आपका डायरेक्ट ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाता है। तो अपन लोग फाइनली ओपन कर लेते हैं क्योंकि हम लोग को डाटा रिकवर करना है। तो ऐसा ऑप्शन आपको कुछ आ जाएगा जैसे हम लोग का सॉफ्टवेयर ओपन होगा तो, तो यहाँ पे मैं जो अपना जैसा कि आप देख सकते हो मिनिमाइज कर चुका हूं मैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो हम लोग का नीचे की साइड में यूएसबी आप लोग का ड्राइव दिख रहा है, जो कि मेरा बत्तीस जीबी का यूएसबी ड्राइव है, उसमें चौबीस जीबी का डाटा है जो कि आप देख सकते हो। और ऊपर वाला को हम लोग को नहीं कुछ छेड़छाड़ करना है, नीचे वाला अपने यूएसबी को क्लिक करना है और आपको देख लेना है कि आपका यूएसबी कहाँ पे है। फाइनली उस पर क्लिक करते हैं हमारे पास स्कैन का ऑप्शन आएगा। उसके बाद हम लोग फिर से स्कैन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन को क्लिक कर देंगे, ठीक है, और स्कैन पे क्लिक कर देंगे। इतना करते ही हमें कुछ वेट करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम लोग का यहाँ पे पूरा डाटा शो कर जा रहा है, मतलब यहाँ पेन ड्राइव शो कर रहा है। एंड यहाँ पे देख सकते हो कि हम लोग का टाइमिंग चल रहा है, यहाँ पे कितना सेकंड, यहाँ पे कितना परसेंटेज चलेगा, इसको हम लोग को सौ परसेंट तक वेट करना होगा, ठीक है। जैसे हम लोग का ये सौ परसेंट कंप्लीट होता है, देख सकते हो जैसा कि मैं वीडियो को एस्केप कर दे रहा हूं ताकि हम लोग की ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो। तो यहाँ पे नब्बे परसेंट हो चुका है, निन्यानवे परसेंट हो चुका है, फाइनली हम लोग का ये ओके हो चुका है। तो यहाँ पे अपन लोग क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे। आपके पास एक छोटा सा पॉपअप आएगा जो कि स्कैन कंप्लीट आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोज कर देंगे और अपन लोग फिर से अपने उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करके आपको देखेंगे तो यहाँ पे एक माउंट का ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पे एक सेलेक्ट ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे हम लोग एच को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसा कि आप ये देख सकते हो, तो हम लोग इसको में एच सेलेक्ट करेंगे, आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, बट यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। इतना करने के बाद हम लोग का जो डाटा है वो फिर से रिकवर होना स्टार्ट हो जाएगा और पूरा डाटा शो कर जाएगा, ठीक है। जैसा कि आपको थोड़े ही देर में दिखेगा और लोडिंग लेगा तो थोड़ा सा टाइमिंग वेट कर लेंगे अपने कंप्यूटर के हिसाब से। मेरा कंप्यूटर बहुत ही ज़्यादा स्लो है, तो आप जैसा कि देख सकते हो कि हम लोग का टोटल डाटा रिकवर हो चुका है। मेरे पेन ड्राइव में शादी का वीडियो है जो कि सात यहाँ पे फाइलें आपको नीचे के साइड में दिख रही हैं। तो ये चौबीस जीबी के आसपास है मेरा ये टोटल वीडियो। तो मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगा था रिकवर करने में। जैसा कि मैं इसको सबसे पहले जो डाटा शो करेगा उसको अपन लोग कॉपी कर लेंगे अपने कंप्यूटर में। आप चाहें तो अपने डेस्कटॉप पे भी रख सकते हैं या फिर अपने हार्ड हार्ड डिस्क में भी रख सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे रख दे रहा हूँ और डेस्कटॉप पे रख के यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे न्यू फोल्डर बना दे रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो मैं फोल्डर का कोई भी नाम दे देता हूँ, कोई भी अन्य नाम दे दिया जैसा कि आप देख सकते हो। और मैं फोल्डर को ओपन किया और उसके बाद इसके अंदर अपन लोग इसे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। पेस्ट करने के बाद आप देख सकते हो कि हम लोग का डाटा यहाँ पे पूरा कॉपी होना स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगा था। आप वीडियो में मेरे डेस्कटॉप के नीचे देखिएगा टाइमिंग में कितना फ़र्क आपको दिखेगा। मुझे लगभग ये यहाँ पे तेईस चौबीस घंटे लग ही चुके थे, क्योंकि मैं सुबह आठ बजे के आसपास स्टार्ट किया था, इसको रिकवर करने की कोशिश किया था, काम किया था, और मुझे सुबह के पाँच बजे जाके पूरा डाटा रिकवर हुआ था। तो आप ये देख सकते हो, मुझे यहाँ पे वीडियो को मैं फास्ट कर दिया हूँ, लेकिन आप टाइमिंग देख सकते हो कि मैं टाइमिंग आपको पूरा देखने को मिलेगा, क्योंकि मैं उतना देर का वीडियो नहीं डाल सकता था, डालता भी तो कोई नहीं देखता। इसलिए यदि आपका कंप्यूटर फास्ट है तो आप इसे बहुत ही जल्द रिकवर कर सकते हैं। मेरा कंप्यूटर बहुत ही ज़्यादा स्लो है, इसके वजह से मुझे इतना ज़्यादा टाइम लग गया, ठीक है। तो आपका कंप्यूटर फास्ट है तो आपको बहुत कम समय में डाटा रिकवर हो जाएगा। और ये देख सकते हो कि मैं चौबीस जीबी का डाटा रिकवर कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपको मेरा ज़्यादा वीडियो भी है, फाइल भी बड़ा है और इसलिए मेरा कंप्यूटर भी स्लो है, फिर भी अपन लोग का काम तो करना है, तो इसलिए मैं डाटा को रिकवर कर ही रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि लगभग यहाँ पे दो घंटे का टाइम और दे रहा है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ तो मेरा यहाँ पे जो डेस्कटॉप साइड है यानी कि जो लोकेशन सी है वो मेरा फुल होने वाला है। तो मुझे लग, डर लग रहा था, तो मैं क्या किया कि जो मेरा टोटल वीडियो था यहाँ पे उसको मैं कॉपी करके अपने ड्राइव डी में यानी कि हार्ड डिस्क में रख दिया। जैसा कि आप नीचे के साइड में देख सकते हैं कि दो तीन चार पाँच फाइल यहाँ पे मतलब चार फाइल को हमें यहाँ पे कॉपी करके अपने डेस्कटॉप डेस्कटॉप से अपन लोग यहाँ पे हार्ड डिस्क में रख दिए हैं, ठीक है। तो मेरा हार्ड डिस्क भी कम है और मेरा हार्ड डिस्क बहुत ही ज़्यादा कम है और ज़्यादा फाइल नहीं है। फाइनली यहाँ पे मेरा पूरा डाटा रिकवर हो चुका है। यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं कि तीन फाइल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है और तीन फाइल चार फाइल मैं हार्ड डिस्क में रख दिया हूँ। तो यहाँ पे आप देख लो कि तीन फाइल यहाँ पे देखने को मिल रहा है डेस्कटॉप पे और चार फाइल हार्ड डिस्क में था मेरे, ठीक है। तो इसे अपन लोग अभी कट कर देंगे, ठीक है, इसको कोई काम नहीं है। अभी सुबह का पाँच बज चुका है, आप जैसा कि कंप्यूटर में देख सकते हो साढ़े पाँच हो रहा है। तो मैं आपको कंप्यूटर में ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि मेरा जो चार फाइल है वो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये चार फाइल पहले मैं आपको बताया था, तो ये चार फाइल मैं यहाँ पे रख चुका हूँ। उसके अलावा आपको तीन फाइल इस साइड में भी दिख रहा है डिस्प्ले पे, तो इसे मैं कट कर देता हूँ। और थोड़ा सा यहाँ पे फिर से हम लोग क्या करेंगे कि अपना जो ये एच फाइल हम लोग बनाए थे इसी के थ्रू अपन लोग डाटा रिकवर किए थे, तो जो हम लोग का मेन पेन ड्राइव है उसे क्या करेंगे कि सबसे पहले फॉर्मेट कर देंगे आप, क्योंकि हम लोग का जो डाटा है उसे तो हम लोग रिकवर कर चुके हैं, तो अभी कुछ भी नहीं दिक्कत है क्योंकि हम लोग का जो वीडियो था वो वीडियो वापस आ चुका है। तो अपने पेन ड्राइव को मैं फिर से निकाला हूँ, निकालने के बाद मैं अपने पेन ड्राइव को फिर से डालूंगा, मतलब ऐड करूँगा, खोस दूंगा उसमें। खोसने के बाद हम लोग का पेन ड्राइव जैसे ही शो करता है वैसे ही हम लोग उसे पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर देंगे, ठीक है। फॉर्मेट करने के बाद जैसा कि आप देख सकते हो कि हम लोग का पेन ड्राइव शो कर चुका है। अब यहाँ पे मैं फॉर्मेट पे क्लिक करके फॉर्मेट कर देता हूँ और स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद हम लोग का फाइनली पेन ड्राइव यहाँ पे फॉर्मेट हो चुका है, ठीक है। अभी कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। हम लोग का पेन ड्राइव फाइनली खाली हो चुका है, फॉर्मेट भी हो चुका है और जो हम लोग के पेन ड्राइव में डाटा था वो भी हम लोग रिकवर कर चुके हैं। और अभी क्या करेंगे कि जो हम लोग के कंप्यूटर में डाटा है फॉर्मेट कंप्लीट करने के बाद, जैसा कि अभी फॉर्मेट में भी टाइम लग रहा है क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा यहाँ पे वायरस घुस, मतलब वायरस की वजह से ही ऐसा होता है, तो वायरस हम आ गए थे। तो अपन लोग क्या करेंगे कि अपने फिर से जो हम लोग का टोटल डाटा था उसे अपना यहाँ पे देख लो कि मेरा पेन ड्राइव शो कर जा रहा है। यहाँ पे मेरा पेन ड्राइव बत्तीस जी बी का था लेकिन अट्ठाईस जी बी दिखा रहा था खाली। एंड यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले मैं अपने टोटल फाइल को इसके अंदर ऐड कर देता हूँ। फिर मैं आपको वीडियो के अंदर जो डाटा हमें रिकवर किया हूँ वो वीडियो चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ये सबसे बड़ी समस्या है, ठीक है। तो मैं आपको वीडियो भी प्ले करके दिखाऊंगा, बट आपको ये यकीन करिए कि मैं आपको ये पूरा रियल वीडियो दे रहा हूँ। आप मैं यूट्यूब पर मैं भी पहले सर्च किया था, बट बहुत ज़्यादा फ्रॉड वीडियो मुझे देखने को मिला क्योंकि उसमें डाटा रिकवर नहीं हो रहा था। बहुत मुझे यहाँ पर बहुत सारा वीडियो मिला था, तो मैं इसीलिए वीडियो को रिकवर मैं मतलब पहले मैं इसको रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा था, लेकिन मुझे लगा कि नहीं, मुझे ये वीडियो देना चाहिए लोगों को, क्योंकि उनको भी इनकी ज़रूरत हो सकती है, क्योंकि ये कॉमन प्रॉब्लम है, क्योंकि हर किसी को ये प्रॉब्लम होता है जिनके पास कैमरा हो या मेमोरी कार्ड वो रखते हैं। तो देख सकते हो कि मेरे पेन ड्राइव में टोटल वीडियो आ चुका है। अभी मैं इसको प्ले करके देख ले रहा हूँ। माना कि मैं वीडियो मेरा थोड़ा लंबा है और मैं वीडियो को ब्लर कर दिया हूँ, क्योंकि ये शादी का वीडियो दूसरे बंदे का है, उसका करप्ट हो चुका था डाटा, तो उसने मुझे बोला, तो इसलिए उसका मैं रिकवर किया। आप देख सकते हो कि स्टार्टिंग से लेके एंड तक वीडियो चल रही है। जो मैं डाटा है आपको सातों वीडियो में प्ले करके दिखाऊंगा। आपको कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि मैं आपको सब जो है वो रियल दिखा रहा हूँ, कोई भी फेक नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि शुरू से लेकर एंड तक हम लोग का वीडियो चल जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। तीसरा अभी फाइल को मैं ओपन करता हूँ, तीसरा फाइल में हम लोग, यानी कि आपको मैं सभी वीडियो को चेक करके दिखाऊंगा। आप यहाँ पे देख सकते हो कि हम लोग का टोटल वीडियो एंड तक चल रहा है। और अन्य कोई, जैसे कि आपको डिस्प्ले पे ही मेरे सॉफ्टवेयर दिख रहे होंगे, मैं बहुत सारा सॉफ्टवेयर भी इस्तेमाल किया, बट ये रियल सॉफ्टवेयर लगा बट ये रियल सॉफ्टवेयर लगा और ये बिल्कुल फ्री है, कोई भी इसका चार्ज नहीं देना है, ना ही पैड करना है हमें, और बिल्कुल फ्री है। आसानी से आप इसे अपने डाटा को रिकवर कर सकते हो। मैं यहाँ पे ब्लर नहीं किया क्योंकि यहाँ पे लड़के नाच रहे थे, तो सोचा इसको छोड़ देते हैं। और यहाँ पे सातों फाइल हम लोग का प्ले हो रहा है, यानी कि जितना डाटा था हम लोग का टोटल रिकवर हो चुका है सक्सेसफुली। यदि आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो उम्मीद करता हूँ कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अभी तक तो आपने वीडियो को लाइक भी कर दिए होंगे, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा। और कोई भी आपको इशू हो वो सॉल्व नहीं होता है आपसे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, उसमें आपको उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आ जाऊंगा। So thank you guys video for watching.